असलाम उलेकुम दोस्तों गैसे आप सब माशालला कुर्बानी 2023 के लिए जहां तक दियोनार पहुच सक रहे और जहां जहां तक पहुच सक रहे वहां वहां पर जाके बकरों का वीडियो बना रहे अपने सब्सक्राइबर के लिए वीवर्स के लिए और जितने लोगों ने प्यार दिया उन सब के लिए तो मशलला उमीद यही रहती कि आप लोगों के लिए अच्छे से अच्छा वीडियो बनाते रहे स्क्रीन पर आप मेरे साइड में देख सकते हो, BMC की कुछ वैन चल रही है, उस वैन के अंदर आप जब दिहान से देखोगे तो आपको कुछ बकरे दिखेंगे, जब हमने BMC पर प्रशाशन से बात की कि भाई ये किस तरीके की रेड है, क्यूं हम सब जगा से बकरा उठा के लेके आ रहे, तो उनका कहना ये था कि हमारे जो ऑथरिटी है, उनकी परमिशन नहीं है कि हम कैमरे पर आ सके, बढ़ एक भाई से बहुत रिक्वेस्ट किया, तो उन्होंने मुझे बताया कि ओफ कैमरे पर, कि भाई ऐसा है कि जब गवर्मेंट इतना खर्चा कर रही है, द लोगों का काम है, देवनार बकरा मंडी में ही बकरा लाए, बकरा बेचे, क्योंकि जो उससे होने वाली इंकम है, वो गवर्मेंट के खाते में आए, उसका यूज जो है, जो भी टैक्स होता है, बकरा अंदर दालने का खर्चा या जो भी, इतना उन्होंने खुल के नहीं स इस कमेंट बॉक्स में बताईए, कि देवनार बकरा मंडी में बकरा बेचना सही है, या हर जगा बाड़ा लगाना सही है, मैं किसी की साइड और सपोर्ट नहीं ले रहा हूँ भाई, अपना काम है, आप लोगों के लिए वीडियो बनाना, स्क्रीन पे आप लोगों ने दे आप लो देवनार बकरा मंडी में शिफ्ट कर लो ने तो रात तक कारवाई होगी और बीमसी ने वो कारवाई कर दी, अब आगे का प्रोसीजर क्या है, बकरे किस तरह छूटते हैं, इंशालला भी हम जाएंगे देवनार बकरा मंडी तो बीमसी के जो ओफिसर्स हैं, उनसे बात करने की कोशिश करेंगे, उनका एक रिव्यू लेंगे कि सर, अगर बकरा भार अब जो ला चुके हैं, जो बकरा बेच रहे हैं, उनके लिए प्रोसीजर क्या है, अगर उन्हें अपने ही जगे पे बेचना है तो बेच सकते हैं, या फिर दिवनार में लाके बेचना कम पल सर, ये सारी बाते हैं इशल्ला हम उनसे करेंगे और इसका वीडियो हम रात में अप्लोड करेंगे, तो दोस्तों अपना काम यही है कि अपने भाईयों को सपोर्ट करें, और जहां पे जो अच्छा बुरा हो रहे हो आप लोगों को बताए, बस ये वीडियो को ना शेयर करें ताकि लोगों तक ये वीडियो पहुच सकें, बाई, टेक, और अल्ला हाफिज, दुआ की दर्खास